हलो गाईस, स्वागात आपका फिर से एक नई वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यूटूब कितने व्यूज पर कितना पैसा देता है यानि दोस्तों आपकी यूटूब की वीडियो पर जो व्यूज आते हैं YouTube कितने views पर कितना रुपिया आपको provide करता है साथिन दोस्तों मैं आज आपको एकदम like group के साथ दिखाऊंगा कि मुझे कितने views पर कितना पैसा मिल रहा है तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखते रहे तो सबसे पहले दोस्तों यहां पर YouTube की बात समझने के लिए कि कितने views पर कितना पैसा मिलता है उससे पहले फ्रेंज मैं आपको कुछ important knowledge दे देता हूं ताकि दोस्तों जब मेरी वीडियो आप सुरू से लेकर end तक देख लेंगे ताकि आपके mind में जो भी doubt हो जो भी question हो अच्छी तरीके से वो solve हो जाएं तो दोस्तों सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि हमें कितने views पर कितना पैसा मिलता है यह बात बिलकुल गलत है तो दोस्तों आप सोचेंगे कि यह कैसे तो friends मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि views पर करी भी YouTube आपको पैसे नहीं देते है यहाँ पर दोस्तों जो भी आपको YouTube पैसा देता है आपके वीडियो पर जब ads आते है उसका दोस्तों देता है एक बार दोस्तों दिखाए जारे हैं दो बार दिखाए जारे हैं तीम बार दिखाए जारे हैं चार बार पांच बार कितनी बार दिखाए जारे हैं यह भी बहुत बड़ा important रोल होता है तो दोस्तों मॉल देए अगर आपक की वीडियो आट मिनट की उपर है तो दोस्तों आपको अफ़्रे में भी ऐटस देखनों को मिल सकता है लाश में भी एक देखनों को मिलेगा अगर आपकी YouTube की वीडियो पर कितना बार दिखाए जाते हैं अब दोस्तों कि आपका YouTube के चैनल किस कैटेगरी का है अब दोस्तों सोचेंगे किस कैटेगरी का मतलब कि यह होता कि आपका YouTube चैनल टेग टेगनिकल केटेगरी का है, स्पोर्ट का है, ब्लॉक्स का है, कुकिंग का है, न्यूस का है, किस टाइप का आपका YouTube का चैनल है उसी टाइप के आइड्स आपके YouTube के चैनल की वीडियो पर दिखाए जाते हैं, और उसी के हिसाब से आपको YouTube के तरफ से पैसे भी दिये जाते हैं तरफ दोस्तों, तिसरी बात दोस्तों कि आपके YouTube की वीडियो किस कंट्री में देखी जारी है, यानि दोस्तों अगर माल लिजे, मैं अभी इंडिया से वीडियो बना रहा हूँ, और इंडिया में हूँ, तो मेरी वीडियो अगर इंडिया में देखी जारी है, तो इसके कुछ जाधा कोईंड में मिलते हैं तो इस तरह से दोस्तों यूटूब का वीडियो जो आपको एड़ दिखा जाते हैं इसी तरह से फ्रेंस आपको प्रोफिट मिलते हैं आपको यानि पैसे दे जाते हैं ना कि आपको व्यूज के साथ पैसे मिलते हैं तो चलिए फ्रेंस मैंने अपने YT Studio एप को open कर लिया है और यहाँ पर मेरी सारी YouTube की video ओपन हो चुकी है तो friends, यहाँ मैं किसी एक वीडियो को देख लेते हैं कि किस पे मुझे कितना पैसे या $ मिल रहे हैं तो friends, यहाँ पर मैंने इस पे click किया तो दोस्तो इस पे दिख लेते हैं कितने ब्यूज है यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सो एकतर ब्यूज है और यहाँ पर green डोलर है मतलब वीडियो ठीक है चल रही है दो सो एकतर ब्यूज है तो चलिए go to analytics में देखते हैं कि मुझे इस बीडियो से कितने profit हुए किसी और वीडियो के यहाँ पर आप open करके देखता हूँ तो दोस्तों जैसे मेरी यह वीडियो है अब इसको open कर लेते हैं तो दोस्तों यह देखिए मेरी इस वीडियो पर जो है 83 views है और इस पर मैं go to video analytics कर दिया और इसका revenue देखते हैं तो फ्रेंज यहाँ पर देखिए इस वीडियो से मुझे dollar में है 0.03 पैसे यानि dollar मिले है तो दोस्तों यह बहुत point में बहुत कम मिले हैं पर मिले हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उस वीडियो से मुझे कुछ भी नहीं मिले थे और इस वीडियो में मुझे कुछ point में यहाँ पर dollar मिले है तो फ्रेंज इसको मैं back कर लेता हूँ और किसी एक वीडियो को ऐसी देख लेते हैं जिस पर दोस्तों मेरे ज़्यादा views आये हुए है तो उस वीडियो के हम लोग idea लगाते हैं कितने वीडियो के views पर कितने पैसे मिलते हैं यानि दोस्तों उस वीडियो पर जो ads आये होंगे कितनी बार आये होंगे या कितने ज़्यादा उससे profit हुआ है तो फ्रेंज यहाँ पर मैं कोई एक वीडियो ऐसी select कर लेता हूँ जिसमें मुझे ज़्यादा views मिले है तो फ्रेंज मैं थोड़ा सा और निचे जाता हूँ अपनी वीडियो को ढूण लेता हूँ दोस्तों जैसे यह मेरी वीडियो है इसको मैंने click कर लिया तो फ्रेंज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी इस वीडियो पर 64,999 यानि 65,000 करी वीज हो चुके यानि हो गया है तो दोस्तों यह 65,000 एक round figure है यानि 60,000 को ऊपर मेरा वीज आ चुका है अब मैं analytics में जाता हूँ और इस पर revenue देखता हूँ तो फ्रेंज यहाँ पर revenue में जैसे मैंने click किया यहाँ देखिए डोलर में है 12.81 यानि 12 डोलर से उपर मुझे यहाँ पर इस वीडियो से मुझे profit हुआ है तो दोस्तों यहाँ पर अगर मैं average पकड़ू तो 12 डोलर मैं average पकड़ लेता हूँ और इस वीडियो को views अगर मैं पकड़ू तो यहाँ पर करीश 60,000 views तो यहाँ पर definitely है तो दोस्तों चलिए एक बार idea लगा लगते हैं कि कितने views पर मुझे एक डोलर मिला है तो friends यहाँ पर मैं थोड़ा सा calculator का use कर लेता हूँ और मेरा views जो दोस्तों यहाँ पर था करीब 60,000 तो यहाँ पर मैं count कर लेता हूँ 60,000 और divided कर देता हूँ 12 डोलर यानि 12 डोलर था अब friends यहाँ पर divide कर दिया यहाँ पर आ गया equal to 5,000 तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं करीब 5000 views पर मुझे एक डोलर मिल रहे हैं तो दोस्तों आप idea लगा सकते हैं कि कैसे यहाँ पर YouTube पर views पर नहीं बलकि ads पर पैसे मिलते हैं तो friends मैं यह नहीं करा हूँ कि 5000 views पर ही एक डोलर आपको मिलेंगे इससे ज़्यादा भी मिल सकते हैं इससे कम भी मिल सकते हैं आपके YouTube के वीडियो पर जितनी बार ads आएंगे उस इससाफ से आपको इहाँ पर payment की जाती है तो I hope दोस्तों आप अच्छी तरीके से समझ गए हैं कि YouTube के वीडियो पर कितने views पर कितने पैसे मिलते हैं तो friends वीडियो आपको अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दिजे और चैनल पर नए है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिजे फिर भी आपके मैंड में कोई भी question हो कोई भी doubt हो तो मेरी वीडियो के comment box में आप मुझसे question भी पूछ सकते हैं मैं कोईशिस करूँगा कि आपके उस question का solve करने की यानि आपको reply करने की पूरी कोईशिस करूँगा थैंक्स पर वाचिंग जय हिन बंदे मात्रा